गुड इवनिंग एवरिवन, वेलकम टू गिल्ज मेंटोर ओनलाइन ए लर्निंग प्रेटफर्म आई होप अब जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे गाइज मैं आउट अप स्टेशन हूँ, हमारी टीम आउट अप स्टेशन चल रही है पिछले 24 गंटों से आप तक कोई भी लेक्चर हम लोग अपडेट नहीं कर सके जिसके लिए हम आप से शमा चाहेंगे, लेकिन हाँ, क्योंकि मैं आप में चल रहा था तो मोसम ठंडा है, सरीर गरम हो जाएगा और इतने में मैं आप तक अपडेट पहुंचा दूँ, कि नई रिक्रूट्मेंट्स आउट हो चुकी है पर्मानेट जॉब होगी, कोई भी कॉन्ट्रेक्ट बेस पे नहीं है और इससे क्या है, आप लोग कहीना कहीं तैयारी कर रहे हो, तो आपको सुकून मिलेगा और आपको खुशी मिलेगी, कि हाँ, कहीना कहीं से एक और विकैंसिस आ जाए तो इससे क्या कि आप थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्फिदेंस की साथ स्टड़ी करोगे तो चलिए आपको बताना चाऊँगा, अब आपको अफिशली नोटिफिकेशन पर ले चलता हूँ फिर उसके बाद में मैं आप से बात और भी करूँगा तो गैज यह विकैंसिस हैं, गौर्मेंट औफ एंसिटी ओफ डैली के अंडर निकली हैं सबसे पहले तो आपको बताना चाऊँगा कि ओपनिंग डेट ओफ एप्लिकेशन की यानि फॉरम भरने की डेट होगी, वह 31.01 से शुरू हो जाएगा 31.01.2019 से लेकर 5.03.2019, यानि मैं कहने का मतलब 5.03.2019 तक आप फॉरम अप्लाई कर सकेंगे कौन-कौन फॉरम अप्लाई कर सकते हैं, जरा हम लोग उस पर ध्यान देते हैं सबसे पहले तो जैसे लॉट डविजन LDC है, ग्रूप C के लिए 1900 पेबेंड होगा आपका, टोटल 27 वेकेंसी है, फिर स्टैनोग्राफर ग्रेड 2nd के लिए 6 वेकेंसी है फिर इसके बाद में Junior Lab Assistant के लिए 7 पोस्ट हैं, Legal Assistant के लिए 5 वेकेंसी है और इसमें दे रखा है कि Assistant है, S Assistant के लिए 1 वेकेंसी है Junior Environmental Engineer के लिए 48 वेकेंसी है और Welfare Officer के लिए टोटल 110 वेकेंसी है जी हाँ और इसमें आपको condition सारी की दे रखी है यानि ये 5 मार्च तक आप फोरम भर दीजिएगा ये सारे के सारे online फोरम होंगे और इसमें आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपके पास LDC के लिए बार्मी पास होनी चाहिए और आपको typing 35 word per minute English में और या मतलब दोनों के बीच में होगी 1900 payment होगा और 18 साल से लेकर 27 साल के students तक इसमें फोरम भर सकते हैं इसके बाद में जैसे कि आपको आगे अविश्य पढ़ लेना है ठीक है मैं आपको अंतिम पोस्ट के बारे में दिखा देता हूँ यहाँ पर जैसे कि आपको पोस्ट दे रखा है यह पोस् इसमें जो कि आपके लिए master degree आपके पास master degree होनी चाहिए social work और master of art के अंदर sociology में होनी चाहिए post graduate degree ठीक है तो इसमें क्या है कि एक साल का आपके पास practically experience होना चाहिए field में काम करने का और आपकी salary है यहाँ पर 4200 आपकी pay grade रहेगा और इसमें 9300 से लेकर 34800 तक आपकी salary यह और as per the government rule 5 साल का relaxation CST को मिलेगा 10 साल का relaxation ex-serviceman को मिलता है जी हाँ अब आपको online forum भरना है no other mode of application होगा कोई भी आपका accept नहीं होगा और इसमें सोर पे आपका examination fees होगी ठीक है गाइस तो यह हम आपको बता देता हूँ इसके बाद में होगा जो selection होगा वो selection टायर 1 और टायर 2 के base पर होगा और उसके बाद में skill test होगा examination scheme में टायर 1 और टायर 2 के लिए आपका paper जो होगा उसमें अधार पर आपको paper second के अंदर यहां आपको next प्लाय जाएगा टायर 1 की जहां तक बात है अपको बात जी की जी ए होना चाहिए माफ करने जी ए होना चाहिए general awareness जी हां और पिर उसके बाद में reasoning और फिर maths और अंत में हिंदी comprehensive and English language यानि हिंदी और English दोनों होगा और इसमें दे रखा है कि applicable only for one टायर टेक्निकल only तो यह आपको आगे condition दे किया है benefits किस-किस को मिलेगा जी हां और इसके बाद में पैरे बंदू आपको बताना चाहूंगा कि मैं आपसे एक बात और करना चाहता था जितने भी लोग गिल्ज मेंटॉर के साथ जोड़े हैं आप सब का बहुत-बहुत शुक्रिया thank you so much ऐसी परकार से आप प्यार करते रहा करें और बस हमें खुशी मिलती है आप तक कुछ काम करते वक्त और कुछ नहीं है ठीक है तो बस आप लोग जो हमें सपोर्ट करते हों तो हमें कहीं नगें काम करने के लिए प्रेणा मिलती है आप लोगों से ठीक है on the road था मैं तो मैंने सुचा भी चलो मैं आपको कही इसे आपसे discuss कर लूँ तो thank you so much guys मैं मिलूँ आपको next minute तब तक ख्याल रखिएगा और take care bye bye